Hey guys, welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में जो हम लोग पढ़ेंगे वो होगा सुश्रुत सूत्र स्थान चैप्टर नंबर सिक्स के MCQs। तो ये वीडियो बच्चों ने रिक्वेस्ट की थी कि मैम आप सुश्रुत जो है उसके ऊपर और भी बहुत सारे MCQs की वीडियो अपलोड कीजिए। तो मैंने अब ये चीज़ भी सीरीज़ जो है ये शुरू करने का सोचा है जिसमें कि सुश्रुत के हम लोग MCQs को कवर करेंगे, पूरे के पूरे Sushrut SAMHITA के MCQs को कवर किया जाएगा। तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, पूर्वाह्न में किस ऋतु के लक्षण मिलते हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है, पहले भी पूछा जा चुका है, रेफरेंस मैंने आपको दिया हुआ है साथ में। ऑप्शंस देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हेमंत, सेकंड ऑप्शन शरद, थर्ड वसंत एंड फोर्थ है शिशिर। तो आपको सेम ही तरीका है जैसे पहले को MCQs में सॉल्व करने को बोलती हूँ, साथ साथ में आपको एक मार्क रखना है अपने साथ कि आपको कौन सा क्वेश्चन सही लगता है, और फिर एंड ऑफ द वीडियो पे यू हैव टू एनालाइज कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं एंड ऑल्सो उसको कमेंट सेक्शन में भी बताइए कि आपके कितने क्वेश्चन सही हुए हैं out of the all questions. तो इसमें जो राइट ऑप्शन है that is the option number third, पूर्वाह्न में वसंत ऋतु के लक्षण मिलते हैं, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे third option is the correct option. Reference दिया हुआ है, जा कर के आप लोग वहाँ से बुक से भी श्लोक को ज़रूर एक बार रीड करें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुश्रुत अनुसार काल का भेद नहीं है। तो सुश्रुत जी के अनुसार इनमें से जो काल का भेद नहीं है, एक्सेप्शन का क्वेश्चन है। तो ऑप्शंस पढ़ते हैं क्या है। फर्स्ट ऑप्शन इज निमेश, सेकंड ऑप्शन है उन्मेष, थर्ड ऑप्शन कला एंड फोर्थ ऑप्शन काष्ठा। इससे पहले कि मैं आपको आंसर बताऊं, आप अपना आंसर मार्क कर लीजिए और उसके बाद अब मैं बता रही हूँ इसका जो राइट ऑप्शन है that is the option number second. जो सुश्रुत जी के अनुसार भेद नहीं है काल का वो उन्मेष है। इट मीन्स कि बाकी जो तीनों हैं वो भेद हैं काल के। निमेष, कला और काष्ठा जो हैं वो काल के भेद हैं। तो यहाँ पे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन हमारा कौन सा ऑप्शन राइट है, that is the option number second. तो आपको ये चीज़ें भी ध्यान में रखनी है कि अगर पूछा हुआ है कि कौन सा नहीं है, इट मीन्स कि बाकी जो हैं वो सारे के सारे होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, सुश्रुत अनुसार दोष उपचय प्रकोप प्रशमन में सम्मिलित ऋतु नहीं है। ठीक है, फिर नहीं का क्वेश्चन आ गया, फिर एक्सेप्शन का क्वेश्चन है कि जो दोषों के उपचय प्रकोप और शमन में इंक्लूडेड नहीं है वो कौन सी ऋतु है। तो फर्स्ट ऑप्शन क्या है, शरद, सेकंड ऑप्शन क्या है, शिशिर, थर्ड ऑप्शन है हेमंत और फोर्थ ऑप्शन है ग्रीष्म।
अब यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है that is the option number second. जो शिशिर ऋतु है वो किसी भी दोष के उपचय, प्रकोप या फिर प्रशमन में इंक्लूडेड नहीं है। इसका मतलब क्या हो गया कि जो शरद, हेमंत और ग्रीष्म है, अगर इनमें से पूछा जाए तो ये तीनों की तीनों जो हैं they are included. In fact बाकी सारी ही they are included except the Shishir. Shishir ऋतु इंक्लूड नहीं है। Second option is correct. Next question क्या है, चंद्रबल किस ऋतु में उत्तम होता है? तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है और साथ ही साथ में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग भी हो सकता है बच्चों के लिए, क्योंकि बहुत सारे बच्चे होंगे जो इसको गलत मार्क करेंगे। इनफैक्ट कि ये बहुत ही इजी और सीधा सीधा क्वेश्चन है, फिर भी गलत मार्क करते हैं। तो ऑप्शंस देखते हैं क्या है। फर्स्ट ऑप्शन है शरद, सेकंड ऑप्शन है वसंत, थर्ड ऑप्शन है ग्रीष्म और फोर्थ ऑप्शन है हेमंत। इससे पहले कि मैं अपना आंसर बताऊं, आप वीडियो को पॉज कर लीजिए और अपना आंसर जो है, जो भी आपको सही लगता है वो मार्क कर लीजिए। उसके बाद आप मेरा आंसर सुनिए। तो I hope आपने अपना आंसर मार्क कर लिया है। जो यहाँ पे राइट ऑप्शन है वो है ऑप्शन नंबर फोर्थ, जिसका मतलब क्या हो गया कि हेमंत। जो चंद्रबल है वो किस ऋतु में उत्तम होता है? हेमंत ऋतु में जो चंद्रबल है वो उत्तम होता है। So fourth option is the correct option. Now let's move to the next question. Next question है, सुश्रुत के अनुसार अर्धरात्रि में किस ऋतु के लक्षण मिलते हैं? तो ये पहले हमने पढ़ा था जो वेरी फर्स्ट क्वेश्चन था कि पूर्वाहन में किसके लक्षण मिलते हैं। अब यहाँ पे है कि अर्धरात्रि में किसके लक्षण मिलते हैं। जो आपको मैंने श्लोक का रेफरेंस दिया हुआ है, आप श्लोक में जाकर देखेंगे तो पूरे के पूरे दिन के जो पार्ट्स हैं उन्होंने बताया हुआ है आचार्य सुश्रुत ने कि कौन से पार्ट में कौन से जो ऋतु है उसके लक्षण मिलते हैं। तो वो सारे का सारा ही इम्पॉर्टेंट है, आपको हर एक का पता होना चाहिए कि कौन से पार्ट में कौन से ऋतु के लक्षण मिलते हैं। सभी का आप पढ़िए क्योंकि एग्जाम में किसी का भी आ सकता है, ये इम्पॉर्टेंट है। ओके, यहाँ पे मैं आपको बता देती हूँ कि जो अर्धरात्रि है उसमें शरद ऋतु के लक्षण मिलते हैं। शरद जो कि यहाँ पे फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट है। अर्धरात्रि में शरद ऋतु के जो लक्षण हैं वो मिलते हैं। चलिए now let's move to the next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस ऋतु में औषधियाँ अल्प वीर्य वाली होती हैं? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, I hope ये सभी को आता ही होगा। तो ऑप्शन देख लेते हैं कौन कौन सी हैं। वैसे मेरे को क्या लगता है पर्सनली कि इसमें ऑप्शन की ज़रूरत भी बिल्कुल नहीं है बच्चों को, क्योंकि this is very simple question.
ऑप्शंस फिर भी चलिए देखते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है हेमंत, सेकंड ऑप्शन है वसंत, थर्ड ऑप्शन है वर्षा एंड फोर्थ ऑप्शन है ग्रीष्म। तो सभी ने अपना आंसर अभी तक मार्क कर लिया होगा, क्योंकि यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है दैट इज़ वेरी सिंपल, वो कौन सा है? वो है ऑप्शन नंबर थर्ड। जो वर्षा ऋतु है उसमें जो औषधियाँ हैं वो अल्प वीर्य वाली होती हैं। तो यहाँ पे the correct option is the option number third, Varsha. Now let's move to the next question. अगला क्वेश्चन है वन अहोरात्र इज इक्वल टू डैश मुहूर्त। तो ये क्वेश्चन देखने में तो बहुत ज़्यादा सिंपल है, लेकिन एक चीज़ मैं आपको क्लियर कर दूं, ऐसा क्वेश्चन जो है वो याद रखना बहुत टफ होता है, क्योंकि बहुत सारे जब हम लोग एग्ज़ाम में जाते हैं तो ऐसी बहुत सारी टर्म्स होती है जो हमें याद रखनी होती हैं इसी के रिलेटेड, जो कि वहाँ पे जाकर कन्फ्यूज़न क्रिएट करती हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आपको क्या करना है, ज़्यादा से ज़्यादा MCQ सॉल्व करने हैं, क्योंकि आप जितने ज़्यादा MCQ सॉल्व करेंगे वो आपकी कन्फ्यूजन उतनी ही ज़्यादा मिटती जाएगी और उतना ही ज़्यादा आपको जो है क्लियरेंस आएगी हर एक टॉपिक में और आपका क्वेश्चन गलत नहीं होगा। यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं that is option number first क्या है ट्वेंटी, सेकेंड ऑप्शन है ट्वेंटी फाइव, थर्ड ऑप्शन है थर्टी एंड फोर्थ ऑप्शन है टेन। जो वन अहोरात्र होता है वो थर्टी मुहूर्त के इक्वल होता है, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे हमारा third option is the correct option which is thirty. One अहोरात्र इज इक्वल टू थर्टी मुहूर्त। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नभ नभस्य मासों में किस ऋतु का ग्रहण किया जाता है? तो यहाँ पे बेसिकली मास बताए हुए हैं और पूछा हुआ है कि ये जो मास हैं ये किस ऋतु के मास हैं, कौन सी ऐसा सीज़न है जिसमें कि ये वाले मंथ होते हैं। तो ऑप्शंस में कौन कौन सी हैं? फर्स्ट ऑप्शन है वर्षा, सेकंड ऑप्शन है वसंत, थर्ड ऑप्शन है हेमंत एंड फोर्थ ऑप्शन है शिशिर। यहाँ पे तो सिर्फ नव नवस्य की बात की गई है, बाकी भी जो हर एक ऋतु है उसके जो सारे के सारे मास बताए गए हैं वो आपको पता होने चाहिए, because it's very simple and very important question कि कौन सी ऋतु के कौन से वाले मास हैं। यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first, okay, जिसका मतलब क्या है कि वर्षा ऋतु, जो वर्षा ऋतु है उसके जो मास हैं दैट इज नभ एंड नभस्य। तो first option is the correct option which is Varsha. Now let's move to the next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? सो बेसिकली इट्स अ श्लोक बेस्ड क्वेश्चन। तो सबसे पहले श्लोक को रीड करते हैं। इट्स डैश निस्सारा रूक्षा अतिमात्रम लघव्यो भवन्त्यापश। ये किस ऋतु के संदर्भ में कहा गया है?
ऑप्शंस क्या हैं? First option is Hemant, second option है वर्षा, थर्ड ऑप्शन है ग्रीष्म एंड फोर्थ ऑप्शन है शरद। तो यहाँ पे आप लोग जैसे ही श्लोक को पढ़ना शुरू कर रहे हैं, आपको हर एक वर्ड जो श्लोक का है वो इंडिकेट कर रहा है कि कौन सा आंसर है। बहुत सिंपल है, जिसने जनरल जनरल भी पढ़ा है उसको समझ में आ गया होगा अभी तक तो आंसर। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो मैं बता देती हूँ आपको, that is the option number third which is Grishma. Okay, तो यहाँ पे जो ग्रीष्म है option number third is the correct option. पूरा का पूरा श्लोक क्या होगा? ग्रीष्म निस्सारा रुक्षा अतिमात्रम लघव्यो भवन्त्यापश। तो third option is the correct option. Now let's move to the next question. तो ये भी तो एक हिसाब से it's also a shloka based question, श्लोक की ही लाइन लिखी हुई है। पैतिका नाम व्याधि नाम उपशमो और साथ में क्या है dash, fill in the blanks है। ऑप्शंस क्या हैं? First option is Hemant, second option है निदाने, थर्ड ऑप्शन है शरद और फोर्थ ऑप्शन है वसंते। अब जो ऐसे वाले श्लोक्स हैं जो कि इम्पॉर्टेंट हैं, क्योंकि सबसे ज़्यादा डर बच्चों को इसी बात का होता है कि एग्ज़ाम में श्लोक बेस्ड क्वेश्चन आ जाएगा तो हम लोग कैसे हैंडल करेंगे। इसीलिए जितने भी इम्पॉर्टेंट इम्पॉर्टेंट श्लोक्स इस चैप्टर में बनते हैं, उस चैप्टर के ऊपर जो भी क्वेश्चंस हैं श्लोक बेस्ड, ये मैंने सारे के सारे इस वीडियो में इंक्लूड करने की कोशिश की है, सो that आप लोग श्लोक बेस्ड क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करें ज़्यादा से ज़्यादा, ताकि आपको एग्जाम में दिक्कत ना हो। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first which is Hemant. Now let's move to the next question. तो it's also a श्लोक की लाइन लिखी हुई है जिसको कि आप लोगों ने बताना है कि किस ऋतु के संदर्भ में है, मीन्स किस ऋतु के रिलेट में है। तो पढ़ लेते हैं क्या लिखा है। शक्र गोप उज्ज्वला मही किस ऋतु के संदर्भ में है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है? प्रावट, सेकंड ऑप्शन है वर्षा, थर्ड ऑप्शन है शरद एंड फोर्थ ऑप्शन है हेमंत। तो शक्र गोप उज्ज्वला मही किसके लिए बोला गया है? ये बोला गया है for option number first which is प्रावृत ऋतु। प्रावृत ऋतु के लिए बोला गया है शक्र गोप उज्ज्वला मही। सो यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन है that is option number first. ऐसे जो छोटे छोटे पार्ट्स हैं श्लोक के, ये आपको पता होने चाहिए, ये कंफ्यूज करते हैं, इसीलिए मैंने इंक्लूड करे हुए हैं ये सारे के सारे। आप अच्छी तरह से बार बार प्रैक्टिस कीजिए MCQs को, साथ में बुक से पढ़िए तो बिल्कुल भी टफ नहीं है, बहुत इजी है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सुश्रुत अनुसार स्वभाव से पैतिक व्याधि का शमन किस ऋतु में होता है? तो है तो सिंपल सी बात कि पैतिक जो रोग है, पैतिक जो भी बीमारियां हैं, उनका जो शमन आपने करना है वो किस ऋतु में करना है। तो क्या है, फर्स्ट ऑप्शन क्या है शरद, सेकेंड ऑप्शन है हेमंत, थर्ड ऑप्शन है शिशिर एंड फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ अबव।
तो यहाँ पे तो पैतिक का पूछा हुआ है, आपको वात और कफज का भी पता होना चाहिए। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन क्या है वो आप लोग मार्क कीजिए। सो, यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second. Okay, Hemant, जो हेमंत है उसमें पैतिक व्याधियों के शमन के लिए जो भी है कार्य या फिर ट्रीटमेंट जो है वो किया जाता है इन द ऋतु Hemant. So second option is the correct option here. Now let's move to the next question. Next question क्या है? ग्रीष्म ऋतु में किस दिशा से वायु बहती है? तो ये क्वेश्चन जो है ये ग्रीष्म ऋतु के बारे में है, लेकिन जब आप लोग बुक में पढ़ते हो तो हर एक ऋतु के बारे में बताया हुआ है, आपको बुक से वो चीज़ पढ़नी है, इसीलिए रेफरेंसेस दिए हुए हैं। रेफरेंस को देख लीजिए, जो भी ऑप्शन आपको सही लगता है उसको मार्क कीजिए, और अगर आपका क्वेश्चन सही है आता है तो वेल एंड गुड, अगर आपको नहीं आ रहा है तो टेंशन बिल्कुल भी नहीं लेनी, आप जा कर के बुक से एक बार रीड कीजिए। यहाँ पे जो ऑप्शंस हैं that is क्या है, ऑप्शन नंबर फर्स्ट है पूर्व, सेकंड ऑप्शन है ईशान, थर्ड ऑप्शन है नैऋत्य एंड फोर्थ ऑप्शन है वायव्य। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number third which is नैऋत्य जो है यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है। ग्रीष्म ऋतु में नैऋत्य दिशा से वायु बहती है, तो third option is the correct option. Now let's move to the next question. So this is also a shlok based question है और fill in the blanks है। पढ़ते हैं क्या है सबसे पहले। प्रत्युषसी डैश उपलक्ष्येत। ऑप्शंस क्या क्या हैं? फर्स्ट ऑप्शन है हेमंतम, सेकंड ऑप्शन है वार्षिकम, थर्ड ऑप्शन है शारदाम एंड फोर्थ ऑप्शन है वसंतम। तो छोटा सा क्वेश्चन है, छोटा छोटा सा आपको लाइन दी हुई है, लेकिन बहुत ही इम्पॉर्टेंट है एज यू कैन सी। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number first, हेमंतम जो है that is the correct option here. तो पूरा का पूरा श्लोक क्या बन जाएगा? प्रत्युषसी हेमंतम उपलक्ष्येत। First option is the correct option. Now let's move to the next question. Next question है तप तपस्य किसके मास हैं? तो पहले हम लोगों ने नभ नभस्य पढ़ा, तो अब यहाँ पे तप तपस्य है। रेफरेंस भी आप देख सकते हैं, मैंने आपको पहले भी बोला है कि ये चीज़ बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, आपको सारे के सारे जो ऋतुएं हैं उनमें कौन से मास हैं वो आपको पता होने चाहिए। ओके, यहाँ पे तप तपस्य का पूछा है तो कौन कौन से हैं ऑप्शंस पढ़ते हैं। सबसे पहले फर्स्ट ऑप्शन है वसंत, सेकंड ऑप्शन है ग्रीष्म, थर्ड ऑप्शन है शरद एंड फोर्थ ऑप्शन है शिशिर। ओके, तो यहाँ पे जो आपके पास करेक्ट ऑप्शन है that is the option number fourth. ठीक है, शिशिर के जो हैं ये मास हैं, तप तपस्य जो हैं वो शिशिर ऋतु के मास हैं, जिसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आपका फोर्थ ऑप्शन करेक्ट ऑप्शन हो जाता है। Now let's move to the next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है?
एक काष्ठा डैश अक्षी निमेष के समान होती है। एक काष्ठा कितने अक्षी निमेष के समान होती है ये पूछ रहे हैं। ऑप्शंस क्या क्या हैं? फर्स्ट ऑप्शन है एट, सेकंड ऑप्शन है थर्टी, थर्ड ऑप्शन है थ्री और फोर्थ ऑप्शन है फिफ्टीन। तो कितने के समान होती है एक काष्ठा जो है वो होती है फिफ्टीन अक्षी निमेष के समान। ओके, यहाँ पे जो फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है। बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे जिन्होंने सेकंड ऑप्शन को करेक्ट किया होगा, तो सेकंड ऑप्शन जिन्हों जिन्होंने मार्क किया है वो ऑप्शन बिल्कुल भी सही नहीं है। यहाँ पे जो सही ऑप्शन है वो ऑप्शन नंबर फोर्थ है, विच इज़ फिफ्टीन। तो जिस जिसको भी कंफ्यूजन है वो अपनी कंफ्यूजन को क्लियर कर लेगा। सही मार्क जो कर रहा है बच्चा, वेरी वेरी गुड। तो कौन सा ऑप्शन यहाँ पे सही हो गया? Option number fourth which is fifteen. Now let's move to the next question. जो नेक्स्ट क्वेश्चन है श्लोक बेस्ड क्वेश्चन है ये भी एक हिसाब से, तो आप लोग सबसे पहले देख लेंगे क्या है। अहोरात्रमपि वर्षमेव, इस सिद्धांत के अनुसार अर्धरात्रि में किस ऋतु के लक्षण मिलते हैं? तो फिर से वही चीज़ आ गई और आया भी अर्धरात्रि के लिए ही है, लेकिन एक डिफरेंट टाइप से ये क्वेश्चन पूछा हुआ है। तो आपको पता तो चल ही गया होगा इसका आंसर क्या है, क्योंकि हमने अभी अभी ये क्वेश्चन किया है। यहाँ पे ऑप्शंस क्या क्या हैं? फर्स्ट ऑप्शन है वसंत, सेकंड ऑप्शन है प्रावट, थर्ड ऑप्शन है हेमंत एंड फोर्थ ऑप्शन है शरद। सो अर्धरात्रि में किस ऋतु के समान लक्षण मिलते हैं? अर्धरात्रि में मिलते हैं शरद ऋतु के समान लक्षण। शरद ऋतु यहाँ पे कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर फोर्थ है। सो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट ऑप्शन हो गया that will be the option number fourth, Sharad. Okay, now let's move to the next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? निम्न में से काल के पर्याय हैं। जो नीचे आपको ऑप्शंस बताई हुई हैं इनमें से आपको बताना है कि काल के पर्याय कौन-कौन से हैं। ऑप्शंस क्या कौन-कौन सी हैं वो देख लेते हैं। फर्स्ट ऑप्शन है भगवान, सेकंड ऑप्शन है स्वयंभू, थर्ड ऑप्शन है अनादि एंड फोर्थ ऑप्शन है ऑल ऑफ अबव। तो यहाँ पे जो काल के पर्याय हैं वो कौन-कौन से हैं? जो फोर्थ ऑप्शन है वो करेक्ट ऑप्शन है, ऑल ऑफ द अबव, जिसका मतलब क्या हो गया कि भगवान, स्वयंभू और अनादि, ये तीनों ही जो हैं ये काल के पर्याय होते हैं। तो यहाँ पे fourth option will be the correct option. Now let's move to the next question. Next question है महामारी को आचार्य सुश्रुत ने क्या कहा है? तो यहाँ पे पर्टिकुलरली फॉर आचार्य सुश्रुत पूछा हुआ है। ऑप्शंस देख लेते हैं कौन-कौन सी है।
Option number first is जनपदोध्वंस, ऑप्शन नंबर सेकंड है जनमार, ऑप्शन नंबर थर्ड है मर्क एंड ऑप्शन नंबर फोर्थ है नन ऑफ अबव। तो ये जो क्वेश्चन है ये बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि जो ऑप्शंस हैं ना, ये सारी की सारी ऑप्शंस किसी ना किसी आचार्य के द्वारा कही गई हैं फॉर द महामारी। किसी आचार्य ने जनपदोध्वंस को कहा है, किसी आचार्य ने जनमार को कहा है और किसी आचार्य ने मर्क को कहा है। लेकिन आचार्य सुश्रुत ने किसको कहा है, यहाँ पे तो क्वेश्चन ये है। तो यहाँ पे जो राइट ऑप्शन है that is the option number third. Acharya Sushruta ji ने महामारी को मरक बोला है, which is option number third. अब आपको मेरे को कमेंट सेक्शन में बताना है कि आचार्य जो चरक हैं उन्होंने महामारी को क्या बोला है। इन्हीं ऑप्शंस में से एक आंसर है, वो कौन सा आंसर है वो आपको मेंशन करना है in the comment box below कि जो आचार्य चरक हैं उन्होंने महामारी को कौन सा जो है इन ऑप्शंस में से बोला है। अगर आपको नहीं आता है तो आप इट्स ओके, आप मेंशन कर दीजिए कि मेरे को नहीं आता मैम, आप बता दो, तो मैं फिर आपको करेक्ट ऑप्शन जो है वो मेंशन कर दूंगी in the comment section. Next question है, सुश्रुत अनुसार प्रावृत ऋतु किन दो महीनों के मिलने से बनती है। अब प्रावृत ऋतु का आ गया क्वेश्चन तो सेम ही है जो पहले हम लोगों ने पढ़ा है। तो क्या है, फर्स्ट ऑप्शन है भाद्रपद प्लस अश्विन, सेकेंड ऑप्शन है कार्तिक प्लस मार्गशीर्ष, थर्ड ऑप्शन है पौष plus Magh and fourth option है श्रावण प्लस आषाढ़। तो यहाँ पे जो प्रावृत ऋतु है वो किन दो महीनों से बनती है, पहले आप मार्क कीजिए फिर मैं बताती हूँ। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number fourth. जो प्रावृत ऋतु है वो श्रावण प्लस आषाढ़, ये जो दो महीने हैं इनको मिलाकर प्रावृत ऋतु बनती है। बाकी सारी ऋतुओं का भी आपको पता होना चाहिए, वो भी आप पढ़ लीजिए। Now let's move to the next question. तो अगला क्वेश्चन है, किस ऋतु में औषधियाँ निस्सार रूक्ष हो जाती हैं? सिंपल सा क्वेश्चन है कि कौन सी ऐसी ऋतु है जिसमें औषधियों में ना ही तो सार रहता है और रूक्षता हो जाती है। ऑप्शंस कौन कौन सी हैं? फर्स्ट ऑप्शन है शिशिर, सेकंड ऑप्शन वसंत, थर्ड ऑप्शन है ग्रीष्म एंड फोर्थ ऑप्शन है वर्षा। ये बहुत इजी क्वेश्चन है, पहले हमने ऐसा ही क्वेश्चन था जो श्लोक में पढ़ा था, अब यही क्वेश्चन है जो सिंपल वर्ड्स में है। तो जो श्लोक इंपॉर्टेंट है वो श्लोक भी पढ़ लेंगे और सिंपल वर्ड्स में तो आपको पता ही होना चाहिए। तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number third, मतलब जो ग्रीष्म ऋतु है उसमें जो भी औषधियाँ होती हैं वो निस्सार और रूक्ष हो जाती हैं। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट हो गया? Option number third is correct है। Now let's move to the next question. तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, Sushrut SAMHITA में किस ऋतु से ऋतु की गणना शुरू की गई है? कि इसका क्या मतलब हुआ कि जो आचार्य सुश्रुत ने ऋतुओं के एक्सप्लेनेशन दी हुई है उसमें सबसे पहली ऋतु उन्होंने कौन सी बताई है, कहाँ से उन्होंने ऋतुओं का स्टार्टअप किया है। ओके, तो क्या है ऑप्शंस क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है वसंत, सेकंड ऑप्शन है हेमंत, थर्ड ऑप्शन है शरद एंड फोर्थ ऑप्शन है शिशिर। सबसे पहले तो ऐसे जो भी क्वेश्चंस होते हैं हम लोग उसको इतना ध्यान से देखते नहीं है कि आचार्य सुश्रुत ने कौन सी पहली जो है वो दी है ऋतु, या आचार्य चरक ने कौन सी पहली ऋतु दी है, लेकिन ये एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है और आपको पता होना चाहिए कि इस तरह से हमने किसी भी चीज़ को पढ़ना है, देख लेना है कि कौन सी चीज़ पहले दी हुई है, कौन सी चीज़ लास्ट में दी हुई है। अब यहाँ पे ऋतु का है, ऐसा ही सेम टू सेम क्वेश्चन जो है वो दिनचर्या का भी आता है, वहाँ पर भी ये क्वेश्चन बनता है कि कौन से आचार्य ने दिनचर्या को कहाँ से शुरू करने के लिए बोला है। तो यही क्वेश्चन यहाँ पे है। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is option number fourth which is Shishir. Acharya Sushruta ji ने तो शिशिर बोला है, ठीक है, लेकिन आचार्य चरक जी ने शिशिर नहीं बोला। उन्होंने जो सबसे पहली गणना शुरू की है ऋतु की, उन्होंने हेमंत ऋतु से की है, जबकि अगर आचार्य सुश्रुत का पूछते हैं तो फिर शिशिर होता है। जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number four here. अगर आचार्य चरक का पूछेंगे तो Hemant will be correct option for this question. चलिए now let's move to the next question. Question क्या है, कितने वर्षों का एक युग होता है? एक युग में कितने वर्ष होते हैं या कितने वर्षों का एक युग होता है, कैसे भी पूछ लिया जाए ये क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है थ्री, सेकंड ऑप्शन है टू, थर्ड ऑप्शन है फोर एंड फोर्थ ऑप्शन है फाइव। आई होप आप साथ साथ में मार्क कर रहे हैं। आप मार्क कीजिए कि एक युग में कितने वर्ष होते हैं। यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है वो मैं आपको बता देती हूँ। यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन है option number fourth which is five. एक युग में फाइव ईयर्स होते हैं, तो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन हो गया ऑप्शन नंबर फोर्थ। चलिए नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन। निम्न में से ऋतु व्यापद का मुख्य कारण है। ऋतु में जो भी आपको प्रॉब्लम्स होती हैं, जो भी व्यापद हो जाते हैं, उसका जो मुख्य कारण है वो क्या पूछा हुआ है, मेन कारण पूछ रहे हैं। ये चीज़ की कंफ्यूजन हो जाती है एग्ज़ाम में कि हम लोग देखते हैं कि ये भी कारण है, ये भी कारण है, तो फिर बोथ को टिक कर देंगे। लेकिन हमें ये चीज़ का ध्यान रखना है कि उन्होंने हमसे मेन कारण पूछा है, मुख्य कारण पूछा है। ऑप्शंस कौन कौन से हैं? फर्स्ट ऑप्शन है प्रज्ञापराध, सेकंड ऑप्शन है अदुष्ट विच ऑल्सो मीन्स अधर्म, थर्ड ऑप्शन है A and B both and fourth option है नन ऑफ अबव। तो यहाँ पे जो ऋतु व्यापद का मुख्य कारण है वो है अदुष्ट।
जो कि हमारे पास ऑप्शन नंबर सेकंड है। अगर अदुष्ट आ जाए तो भी यही है, अगर अधर्म आ जाए तो भी यही होगा आंसर। तो ये second option is the correct option. Now next question, किस ऋतु में औषधियाँ परिणत वीर्य हो जाती हैं? ठीक है, ऑप्शन देख लीजिए कौन कौन से हैं। फर्स्ट ऑप्शन है वर्षा, सेकंड ऑप्शन है हेमंत, थर्ड ऑप्शन है शरद और फोर्थ ऑप्शन है ग्रीष्म। पहले हमने पढ़ा था कि किस जो है उसमें निस्सार हो जाती हैं और रूक्ष हो जाती हैं। अभी जो क्वेश्चन पढ़ा थोड़ी देर पहले तो वो किस में था? वो था ग्रीष्म ऋतु में। अब वो पूछ रहे हैं परिणत वीर्य, मीन्स उनका वीर्य जो है वो चेंज हो जाता है, वो किस ऋतु में होता है? तो यहाँ पे जो करेक्ट ऑप्शन है that is the option number second which is Hemant. Hemant ऋतु में जो औषधियाँ हैं वो परिणत वीर्य वाली हो जाती हैं। So second option is the correct option here. Now let's move to the next question. एक कला इज इक्वल टू डैश काष्ठा, जिसका मतलब क्या हुआ कि एक कला कितने काष्ठा के इक्वल होती है, ये क्वेश्चन है। फर्स्ट ऑप्शन क्या है 15, सेकेंड ऑप्शन है 20, थर्ड ऑप्शन है 30 एंड फोर्थ ऑप्शन है 2। जो एक कला होती है वो 30 काष्ठा के इक्वल होती है। अगर उल्टा क्वेश्चन आ जाएगा फिर भी वही है कि 30 काष्ठा जो है वो एक कला के इक्वल होती हैं। सो यहाँ पे आपका third option is the correct option. Now let's move to the next question. Sushruta के अनुसार स्वभाव से श्लेष्मिक व्याधि का शमन किस ऋतु में होता है? सिंपल सा क्वेश्चन है कि जो श्लेष्मिक व्याधि है उसका शमन हमने करना है तो वो कौन सी ऋतु में होगा? ऑप्शंस हैं, फर्स्ट ऑप्शन इज ग्रीष्म, सेकंड ऑप्शन है वर्षा, थर्ड ऑप्शन है शरद एंड फोर्थ ऑप्शन है हेमंत। तो जो आचार्य सुश्रुत जी ने बोला है उसके अकॉर्डिंग जो श्लेष्मिक व्याधि है उसका शमन ग्रीष्म ऋतु में होता है। फाइन, तो ग्रीष्म ऋतु कौन सा ऑप्शन है यहाँ पे? It's option number first. Now that's it for today's video guys. I hope ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहेगी। इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें and also do subscribe this channel for more such videos. Thank you so much guys.